पूरे भारत देश का 13 बार परिक्रमा करने के बाद एक संत आता है पटना के नौबतपुर के taret pali math में। अब उस वक्त पर कोई taret pali math नहीं था, बल्कि वह संत आता है तो चारों तरफ जंगल था। वह जंगल में बैठकर तपस्या करने लगता है। इसके बाद की एक और कहानी है कि उस संत के आदेश पर एक मंदिर से भगवान हनुमान की मूर्ति लाने के लिए 10 लोग जाते हैं। 10 लोग बड़ी मेहनत करते हैं तो भगवान हनुमान की मूर्ति उठ पाती है, लेकिन रास्ते में लाए जाने के दौरान वह मूर्ति इतनी भारी हो जाती है कि 10 लोग मिलकर उसको संभाल नहीं पाते हैं और उसको वहीं रास्ते में रख देते हैं। स्वामी जी तक खबर पहुंचाई जाती है। स्वामी जी वहां पर आते हैं, हनुमान जी का पूजा करते हैं और हनुमान जी को कहते हैं कि आप तरेत पाली तक चलिए, आपको आपका स्थान दिया जाएगा। और इसके बाद लोग जब मूर्ति को उठाते हैं तो मूर्ति उठ जाती है। यह कहानी taret pali math की है। बताया जाता है कि taret pali math आखिरकार अस्तित्व में कैसे आया, जहां पर बागेश्वर महाराज Dhirendra Shastri ने आकर हनुमंत कथा की। वहां के हनुमान जी की लीला, वहां पे संत की लीला, तमाम चीजों को आज हम आपको बताएंगे। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले taret pali math नौबतपुर इलाके का एक उस वक्त की बात है जब वहां पर एक छोटा सा गांव था। गांव के आसपास चारों तरफ के इलाके में सिर्फ जंगल हुआ करता था। उसी जंगल में दक्षिण भारत के एक महान संत आते हैं जिनका नाम है परमहंस स्वामी राजेंद्राचार्य जी महाराज, और उसको अपनी तपोभूमि बनाते हैं। मतलब कि वहां पर आकर वो तप करते हैं। महाराज के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने पूरे भारतवर्ष का 13 बार परिक्रमा किया था। अब वहां पर महाराज आते हैं, वो जंगल में आकर एक जगह पर बैठकर तपस्या करने लगते हैं। उनकी बड़ी बड़ी दाढ़ी होती है, उनका बड़ा बड़ा जटा होता है, जैसे अपने साधु को संत को देखा होगा। अब गांव के कुछ चरवाहे जंगल में जाते हैं अपने गायों को, भैंसों को, जानवरों को चराने। अब होता क्या है, चरवाहे जब देखते हैं तो उनको लगता है कि कोई भूत है, वे डर कर जंगल से भागने लगते हैं। अब जब डर कर वे वापस गांव में भागते हैं, गांव तक बात को पहुंचती है। फिर इसके बाद कुछ लोग जाते हैं, देखते हैं कि वहां पर एक आदमी तपस्या कर रहा है। लोग धीरे धीरे बातचीत करते हैं तो स्वामी जी और गांव वालों के बीच में बातचीत होने लगती है। अब पता चलता है कि स्वामी एक संत है, वो भारतवर्ष के 13 बार परिक्रमा कर चुके हैं और वे आकर यहाँ पर तप कर रहे हैं।
अब यहां से कहानी निकलती है, आगे बढ़ती है। स्वामी जी वहीं पर जंगल में बैठकर तपस्या करने लगते हैं। धीरे धीरे एक दिन रात को बहुत तेज आंधी और बारिश आती है। गांव वाले परेशान होते हैं कि संत को जंगल में ना जाने क्या हुआ होगा, वो बड़े परेशान हो गए होंगे। अगले दिन सुबह होते ही गांव वाले जंगल में जाते हैं। वे देखते हैं कि एक वट वृक्ष के नीचे बैठकर साधु महाराज अभी भी तपस्या कर रहे हैं। वे देखते हैं कि वहां पर जो वट वृक्ष है उसका कोई पत्ता भी टूटकर नीचे नहीं गिरा है, वहां पर कोई पानी का एक बूंद भी नहीं गिरा है। और गांव वाले यह सब कुछ देखकर हैरान हो जाते हैं। इसके बाद बगल का एक गांव है जिस गांव का नाम बताया जाता है रुस्तमपुर। कहा जाता है कि रुस्तमपुर में एक व्यापारी थे जिनका नाम था तोताराम साव। तोताराम साव ने एक मंदिर बनवाया। मंदिर में पूजा करने के लिए, भगवान की सेवा करने के लिए एक पुजारी की जरूरत थी। तो तोताराम साव ने स्वामी को बुलवाया और स्वामी से कहा कि आप मंदिर में रहकर सेवा कीजिए। स्वामी ने कहा कि आप मंदिर को हमको सुपुर्द कर दीजिए, हम मंदिर में सेवा करेंगे, यहाँ से धर्म का प्रचार प्रसार करेंगे। जो व्यापारी था उसने मना कर दिया कि हम मंदिर आपको नहीं देंगे, आप सिर्फ यहाँ पर आकर भगवान की सेवा कीजिए। इसके बाद स्वामी ने मना कर दिया कि हम मंदिर में रहेंगे। और इसके बाद कहा जाता है कि व्यापारी का लड़का पागल हो गया। व्यापारी का लड़का पागल होकर एक दिन मूर्ति मंदिर में से उठाकर बाहर फेंकने लगा। कई सारी भगवान की मूर्तियां टूट गईं, लेकिन एक हनुमान जी की मूर्ति उसमें बच गई। स्वामी ने गांव वालों को आदेश दिया, तरेत के आसपास के जो गांव वाले थे उनको, कि तुम लोग जाओ, रुस्तमपुर गांव के पास जो मंदिर है वहां से हनुमान जी की मूर्ति को लेकर आओ। स्वामी का आदेश पाकर गांव वाले निकलते हैं, मंदिर के पास जाते हैं, मूर्ति को उठाने की कोशिश की जाती है। मूर्ति बड़ी भारी होती है, 10 लोग लगते हैं तब मूर्ति उठती है। लेकिन रास्ते में जब वे लोग लेकर आ रहे थे तब मूर्ति इतनी भारी हो गई कि वे लोग हनुमान जी की उस प्रतिमा को संभाल नहीं पाए। उन्होंने मूर्ति को वहीं पर रख दिया। स्वामी तक खबर गई। इसके बाद स्वामी राजेंद्राचार्य जी महाराज वहां पर आते हैं, वे हनुमान जी को मनाते हैं, प्रार्थना करते हैं, पूजा पाठ करते हैं और कहते हैं कि आप चलिए, आपको आपके स्थान पर हम लोग रखेंगे, वहां पर आपकी सेवा होगी। और इसके बाद वहां से हनुमान जी की मूर्ति उठ जाती है। मतलब कि लोग उठाते हैं तो कहते हैं कि वो हल्की हो गई थी। वहां से हनुमान जी की मूर्ति आती है और taret pali math में लाकर उसको स्थापित किया जाता है। मौजूदा वक्त में इस taret pali math के द्वारा लगभग 156 या 157 मठों को संचालित किया जाता है और यह मठ पूरे देश भर में फैले हुए हैं। और इस वक्त पर जब Dhirendra Shastri ने आकर हनुमंत कथा सुनाई तो taret pali math बड़ा चर्चा का विषय बना।
और हमने भी सोचा कि आपको taret pali math की वो कहानी सुनाई जाए, जब चारों तरफ जंगल था और उस जंगल में एक तपस्वी आता है, वो तप करता है और उसके बाद उसके तपोभूमि को taret pali math के नाम से जाना जाता है। और वही taret pali math आज केवल बिहार नहीं बल्कि पूरे देश में चर्चा का विषय बना है। आपकी प्रतिक्रिया इन तमाम चीजों पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।